जयपुर के धमाके की साजिश रचने वाले लिप्त पाए गए आतंकियों के मकानों पर बुलडोजर चला दिया गया है। रतलाम में जिला प्रशासन ने पुलिस की मौजूदगी में मकानों को जमींदोज कर दिया। आतंकियों के कुछ अन्य साथियों की अभी भी रतलाम पुलिस को तलाश है। जयपुर एटीएस की गिरफ्त में आए तीनों बदमाशों के मकानों पर भी एक दो दिन में बुलडोजर चलाया जाएगा। रतलाम एएसपी अभिषेक तिवारी ने बताया कि जयपुर एटीएस ने जुबेर, अल्तमश और सैफुल्ला नामक तीन आतंकियों को गिरफ्तार किया है। तीनों आरोपी विस्फोटक सामग्री को जयपुर ला रहे थे। इस मामले में पूछताछ के दौरान पता चला कि यह विस्फोटक सामग्री तीनों को रतलाम के रहने वाले इमरान अमीन पावड़ा और अमीन खान उर्फ पटेल ने मुहैया कराई थी। रतलाम जिला प्रशासन के सहयोग से इमरान के मकान और पोल्ट्री फार्म पर बुलडोजर चला दिया गया है, जबकि अमीन पावड़ा और अमीन पटेल के मकान पर भी कार्यवाही की जा रही है। तीनों आरोपी कट्टरपंथी होने के साथ साथ अल सुफा संगठन से जुड़े थे। आरोपियों के मकान और अन्य स्थानों पर बुलडोजर चलाने के बाद राजस्थान पुलिस की गिरफ्त में जुबेर, अल्तमस और सैफुल्ला के मकानों को भी जमींदोज किया जाएगा। आरोपियों के पकड़े जाने के बावजूद भी अभी तक यह पर्दा नहीं उठ पाया कि आरडीएक्स रतलाम में कहां से पहुंचा था। आरोपी जुबेर, अल्तमस और सैफुल्ला विस्फोटक सामग्री और टाइमर राजस्थान में स्लीपर गैंग को देने वाले थे। इसके पहले ही Rajasthan ATS ने पूरे गिरोह का पर्दाफाश कर दिया। रतलाम एसपी अभिषेक तिवारी ने बताया कि इस मामले में Rajasthan ATS और मध्य प्रदेश की एटीएस लगातार जांच पड़ताल में जुटी है। बताया जाता है कि अभी पुलिस अधिकारियों द्वारा औपचारिक रूप से महत्वपूर्ण जानकारियां साझा की जा रही हैं। आतंकी साजिश के मामले में पकड़े गए आरोपियों से कड़ी पूछताछ के दौरान कई चौंकाने वाले खुलासे होने लगे हैं। पुलिस विभाग के अधिकारियों ने इस बात की पुष्टि की है कि पकड़े गए आरोपियों में से एक दो के विदेश जाने की जानकारी मिली है। बताया जाता है कि एक दो आरोपी सऊदी होकर भी आए थे।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.